हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर नाइन बीजे व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ प्रश्नावली 9.5 से क्वेश्चन नंबर एट सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, x प्लस ए गुणा x प्लस बी बराबर x square plus a plus b गुणा x प्लस ए बी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें सर्वसमिका दी गई है, इस सर्वसमिका का प्रयोग करते हुए हमें इनका मान निकालना है। फर्स्ट पार्ट देखिए दिया गया है 103 गुणा 104, तो हमें इस सर्वसमिका का प्रयोग करते हुए इसका मान निकालना है। तो देखिए सबसे पहले तो हम 103 गुणा 104 इसे हम x प्लस ए गुणा x प्लस बी के रूप में लिखेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, 103 को हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस तीन ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। और 104 को हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस चार। तो देखिए अब इसे हमने x प्लस ए और x प्लस बी के रूप में लिख दिया। इसी रूप में है ये, x की जगह यहाँ 100 है, a की जगह तीन है और b की जगह यहाँ पर चार है। तो यहाँ जहाँ जहाँ x है वहाँ सौ लिखेंगे, जहाँ a है उसकी जगह तीन और जहाँ b है उसकी जगह चार लिखेंगे। तो सबसे पहले x स्क्वायर, तो x की जगह क्या लिखना है, सौ, तो x स्क्वायर यानी सौ का स्क्वायर, फिर प्लस ब्रैकेट में a प्लस बी, तो a की जगह क्या लिखना है हमने, तीन, फिर प्लस b, b की जगह हम क्या लिखेंगे, चार, फिर गुणा में क्या है x, तो x की जगह हमने क्या लिखना है, सौ, फिर प्लस ए गुणा बी, तो प्लस ए की जगह क्या है, तीन, ठीक है, और बी की जगह चार। तो अब देखिए सौ का स्क्वायर निकालना है तो सौ को सौ से गुणा करेंगे, सौ को सौ से गुणा करेंगे क्या आएगा, दस हज़ार, फिर प्लस जो ब्रैकेट में है पहले उसे सोल्व कीजिए, तीन प्लस चार सात और फिर सौ, फिर प्लस तीन को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा, तीन चौके बारह, तो दस हज़ार, फिर प्लस सौ को सात से गुणा करेंगे क्या आएगा, सात सौ प्लस बारह। अब इन सबको जोड़ देंगे तो क्या आएगा, जोड़ने पर आएगा दस हज़ार सात सौ बारह। तो आंसर आया दस हज़ार सात सौ बारह। सेकंड पार्ट देखिए दिया गया पाँच पॉइंट एक गुणा पाँच पॉइंट दो। अब देखिए पाँच पॉइंट एक को मैं कैसे लिख सकती हूँ, मैं इसे लिख सकती हूँ पाँच प्लस जीरो पॉइंट एक। अब देखिए पाँच पॉइंट दो को कैसे लिख सकती हूँ मैं, पाँच पॉइंट दो को मैं लिख सकती हूँ पाँच प्लस जीरो पॉइंट दो। पाँच में जीरो पॉइंट दो प्लस करेंगे तो पाँच पॉइंट दो ही आएगा, ठीक है। तो अब देखिए पाँच प्लस जीरो पॉइंट एक और पाँच प्लस जीरो पॉइंट दो ये किस रूप में है, एक्स प्लस ए गुणा एक्स प्लस बी इसी रूप में है। एक्स की जगह यहाँ पाँच है, ए की जगह जीरो पॉइंट एक है, फिर यहाँ पे देखिए एक्स की जगह पाँच और बी की जगह क्या है, जीरो पॉइंट दो। तो यहाँ जहाँ जहाँ एक्स है उसकी जगह हम पाँच लिखेंगे, जहाँ जहाँ यहाँ पर ए है उसकी जगह जीरो पॉइंट एक और जहाँ जहाँ बी है उसकी जगह हम जीरो पॉइंट दो लिखेंगे। तो सबसे पहले है एक्स का स्क्वायर, तो एक्स की जगह पाँच लिखना है तो एक्स का स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर, फिर प्लस ब्रैकेट में ए प्लस बी है तो ब्रैकेट में ए, ए की जगह जीरो पॉइंट एक, फिर प्लस बी, बी की जगह जीरो पॉइंट दो लिखेंगे गुणा में क्या है x, तो x की जगह क्या लिखना है हमें पाँच, तो यहाँ पाँच आ जाएगा। फिर प्लस ए गुणा बी, ए की जगह जीरो पॉइंट एक और बी की जगह जीरो पॉइंट दो। अब देखिए पाँच का स्क्वायर निकालना है तो पाँच को पाँच से गुणा करेंगे, पाँच पंजे पच्चीस। फिर प्लस, अब पहले ब्रैकेट वालों को प्लस कर लीजिए, जीरो पॉइंट एक प्लस जीरो पॉइंट दो, जीरो पॉइंट एक में जीरो पॉइंट दो जोड़ेंगे क्या आएगा जीरो पॉइंट तीन, और फिर गुणा में क्या है पाँच, फिर प्लस जीरो पॉइंट एक को जीरो पॉइंट दो से गुणा करना है तो थोड़े समय के लिए पॉइंट को भूल जाइए, एक और दो को गुणा करेंगे क्या आएगा दो एकम दो। अब यहाँ देखिए पीछे से एक अंक के बाद दशमलव है, यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव है तो एक प्लस एक दो, तो यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव आएगा, पर यहाँ तो सिर्फ एक ही अंक है तो दो अंक बनाने के लिए दो से पहले एक जीरो लिख लीजिए, तब ये दो अंक बन गए। तो एक दो, दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव आएगा, अब इकाई के स्थान पर कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। तो इन्हें गुणा करने पर क्या आ रहा है जीरो पॉइंट जीरो दो। फिर देखिए पच्चीस ऐसे लिखा, फिर फिर देखिए जीरो पॉइंट तीन गुणा पाँच, अब इन्हें गुणा करना तो देखिए थोड़े समय के लिए दशमलव को भूल जाइए, पॉइंट को भूल जाइए, तो पाँच को तीन से गुणा करेंगे क्या आएगा पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह आएगा। अब देखिए यहाँ पीछे से एक अंक के बाद दशमलव, तो यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव आएगा, तो एक अंक के बाद यहाँ दशमलव आ जाएगा, फिर प्लस जीरो पॉइंट जीरो दो। अब इन सबको प्लस कीजिए, तो देखिए इन्हें प्लस करना है। सबसे पहले क्या है पच्चीस, तो हमने लिखा पच्चीस। अब यहाँ देखिए दशमलव के बाद एक दो, दो अंक है, तो हम यहाँ पच्चीस के बाद भी दशमलव लगा के दो जीरो लिख लेंगे। दशमलव के बाद हम जितने मर्जी जीरो लिख सकते हैं। मैंने दशमलव के बाद दो जीरो लिखी क्योंकि यहाँ दशमलव के बाद दो अंक थे। फिर देखिए दशमलव, अब एक पॉइंट पाँच लिखना है, यानी एक दशमलव पाँच लिखना है तो दशमलव के नीचे दशमलव आएगा। अब दशमलव से पहले क्या है एक, तो दशमलव से पहले एक और दशमलव के बाद पाँच है तो यहाँ पाँच आ जाएगा। यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो लिख लीजिए। फिर जीरो दशमलव जीरो दो है तो दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव से पहले जीरो और दशमलव के बाद क्या है जीरो दो, तो दशमलव के बाद जीरो दो। अब प्लस कर लीजिए, प्लस करेंगे यहाँ दो आएगा, यहाँ पाँच, दशमलव के नीचे दशमलव, पाँच प्लस एक छः और दो, तो क्या है छब्बीस दशमलव पाँच दो। तो इन्हें प्लस करने पर आ रहा है छब्बीस दशमलव पाँच दो, तो आंसर है छब्बीस दशमलव पाँच दो। थर्ड पार्ट देखिए दिया गया एक सौ तीन गुणा अठानवे, तो देखिए एक सौ तीन को मैं कैसे लिख सकती हूँ सौ प्लस तीन ऐसे लिख सकती हूँ, क्योंकि सौ में तीन प्लस करेंगे क्या आएगा एक सौ तीन। अब देखिए अट्ठानवे को मैं कैसे लिख सकती हूँ, अट्ठानवे को मैं लिख सकती हूँ सौ माइनस दो, सौ में से दो माइनस करेंगे अट्ठानवे आएगा। अब देखिए सौ प्लस तीन गुणा सौ माइनस दो, ये x प्लस ए गुणा x प्लस बी के रूप में ही है। कैसे देखिए यहाँ पहला पद सौ है, यहाँ भी पहला पद सौ है, यहाँ दूसरा पद तीन है और यहाँ दूसरा पद माइनस दो है। तो देखिए पहला पहला पद दोनों में बराबर है पर दूसरा दूसरा पद दोनों में अलग है। अब अगर आप ये देखिए x प्लस ए गुणा x प्लस बी, तो यहाँ देखिए यहाँ पहला पद x और यहाँ भी पहला पद x है, ठीक है, पहला पहला पद बराबर है, दूसरा पद यहाँ a है और दूसरा पद यहाँ b है, दूसरा दूसरा पद अलग अलग है। तो सौ प्लस तीन गुणा सौ माइनस दो, ये x plus ए गुणा x plus B के रूप में ही है, बस x की जगह सौ है, a की जगह तीन है। फिर x की जगह सौ है और b की जगह यहाँ पर माइनस दो है। तो यहाँ जहाँ जहाँ x है उसकी जगह सौ लिखेंगे, जहाँ जहाँ a है उसकी जगह तीन और जहाँ जहाँ b है उसकी जगह माइनस दो लिखेंगे। सबसे पहले है x का स्क्वायर, तो x का स्क्वायर यानी सौ का स्क्वायर, x की जगह सौ लिखना है ना, तो x का स्क्वायर यानी सौ का स्क्वायर। फिर प्लस ब्रैकेट में क्या है a plus B, तो a की जगह हम क्या लिख ले हैं तीन और b की जगह क्या लिखना है माइनस दो, तो b की जगह माइनस दो आ गया। फिर गुणा में x, x की जगह क्या लिखेंगे सौ, फिर प्लस ए बी, तो a की जगह क्या आएगा तीन और b की जगह क्या आएगा माइनस दो। तो देखिए सौ का स्क्वायर निकालना है, सौ को सौ से गुणा करेंगे क्या आएगा दस हज़ार, फिर प्लस तीन में से दो माइनस करेंगे क्या आएगा एक, गुणा में क्या है सौ। अब देखिए ये प्लस है और ये माइनस, प्लस को माइनस से गुणा करते तो क्या आता है माइनस, तीन को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा तीन दूनी छः, तो दस हज़ार फिर प्लस सौ को एक से गुणा करेंगे क्या आएगा सौ माइनस छः। अब देखिए पहले प्लस वालों को जोड़ लीजिए, दस हज़ार और सौ ये दोनों प्लस के हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, इन जोड़ इन दोनों को जोड़ने पर आएगा दस हज़ार सौ, ठीक है, फिर माइनस छः। अब दस हज़ार सौ में से छः माइनस करेंगे तो क्या आएगा दस हज़ार चौरानवे, तो आंसर आया दस हज़ार चौरानवे। फोर्थ पार्ट देखिए दिया गया है नौ पॉइंट सात गुणा नौ पॉइंट आठ, नौ दशमलव सात गुणा नौ दशमलव आठ। देखिए नौ दशमलव सात को मैं कैसे लिख सकती हूँ, मैं ऐसे लिख सकती हूँ नौ प्लस जीरो दशमलव सात, नौ में जीरो दशमलव सात जोड़ूंगी तो नौ दशमलव सात ही आएगा। फिर नौ दशमलव आठ को मैं कैसे लिख सकती हूँ नौ प्लस जीरो दशमलव आठ ऐसे लिख सकती हूँ, नौ में जीरो दशमलव आठ जोड़ूंगी तो नौ दशमलव आठ आएगा। तो देखिए नौ प्लस जीरो दशमलव सात और नौ प्लस जीरो दशमलव आठ ये किस रूप में है, एक्स प्लस ए गुणा एक्स प्लस बी इसी रूप में है। एक्स की जगह नौ है, ए की जगह जीरो दशमलव सात है। फिर देखिए एक्स की जगह यहाँ नौ है और बी की जगह जीरो दशमलव आठ है, तो यहाँ जहाँ जहाँ एक्स है उसकी जगह नौ लिखेंगे, जहाँ जहाँ ए है उसकी जगह जीरो दशमलव सात और जहाँ जहाँ बी है उसकी जगह जीरो दशमलव आठ लिखेंगे। तो सबसे पहले एक्स का स्क्वायर, तो एक्स की जगह नौ लिखना है, तो एक्स का स्क्वायर यानी नौ का स्क्वायर, फिर प्लस ब्रैकेट में ए प्लस बी है, ब्रैकेट में ए प्लस बी है, ए की जगह जीरो दशमलव सात, फिर प्लस बी की जगह जीरो दशमलव आठ गुणा में एक्स, एक्स की जगह क्या लिखेंगे नौ, फिर प्लस ए गुणा बी, ए की जगह क्या लिखना है जीरो दशमलव सात और बी की जगह जीरो दशमलव आठ। तो अब देखिए नौ का स्क्वायर निकालना है, नौ को नौ से गुणा करेंगे क्या आएगा नौ में इक्यासी, फिर प्लस, अब पहले ब्रैकेट वालों को सोल्व कर लीजिए, जीरो दशमलव सात प्लस जीरो दशमलव आठ, इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए इन्हें जोड़ेंगे तो सात में आठ जोड़ा कितना आया पंद्रह, पंद्रह का पाँच हासिल आई एक, एक प्लस जीरो एक और दशमलव के नीचे दशमलव, तो क्या आया एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच गुणा में क्या है नौ, फिर प्लस, अब देखिए ज़ीरो दशमलव सात को ज़ीरो दशमलव आठ से गुणा करना है तो देखिए दशमलव को थोड़े समय के लिए भूल जाइए तो ये सात है और ये आठ, सात को आठ से गुणा करेंगे क्या आएगा, सात अट्ठे छप्पन, छप्पन आएगा। अब देखिए यहाँ पीछे से एक अंक के बाद दशमलव और यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव, तो एक प्लस एक दो, तो यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव आएगा, तो एक दो, दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव आ जाएगा, इकाई के स्थान पर कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, तो क्या है ज़ीरो दशमलव पाँच छः। फिर इक्यासी प्लस, अब एक दशमलव पाँच और नौ को गुणा करना है, तो देखिए दशमलव को भूल जाइए थोड़े समय के लिए, तो ये पंद्रह है और ये नौ, पंद्रह को नौ से गुणा करेंगे क्या आएगा, पंद्रह नहीं में एक सौ पैंतीस। अब यहाँ देखिए पीछे से एक अंक के बाद दशमलव, तो यहाँ भी पीछे से एक अंक के बाद दशमलव आ जाएगा, तो यहाँ दशमलव आ जाएगा, फिर प्लस ज़ीरो दशमलव पाँच छः। अब इन्हें प्लस करना है, तो देखिए सबसे पहले है इक्यासी, तो हमने लिखा यहाँ इक्यासी। अब यहाँ देखिए दशमलव के बाद एक दो, दो अंक हैं, तो इक्यासी के बाद, इक्यासी के साथ भी हम दशमलव लगा के दो जीरो लिख लेंगे, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक थे ना, तो दशमलव लगा के दो जीरो लिख लिए। दशमलव के बाद आप जितने मर्जी जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। फिर तेरह दशमलव पाँच है, तो दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव से पहले क्या है तेरह, तो दशमलव से पहले तेरह और दशमलव के बाद पाँच, दशमलव के बाद पाँच, यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो लिख लीजिए। फिर ज़ीरो दशमलव पाँच छः है, तो दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव से पहले ज़ीरो और दशमलव के बाद पाँच छः, तो दशमलव के बाद पाँच छः। अब इन्हें प्लस कर लीजिए, छः आएगा, पाँच प्लस पाँच दस का जीरो हासिल आई एक, ठीक है, दशमलव के नीचे दशमलव, एक प्लस एक दो, दो प्लस तीन पाँच, आठ प्लस एक नौ, तो क्या है पचानवे दशमलव जीरो छः। तो आंसर आया पचानवे दशमलव जीरो छः। तो ये था क्वेश्चन नंबर एट। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर एट सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.